नमस्कार दोस्तों, KUNDAN ACADEMY के हिंदी ज्ञान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम हिंदी के इस वीडियो में जानेंगे कि हिंदी भाषा के संबंध में भारतीय संविधान में क्या प्रावधान किए गए हैं। तो दोस्तों, आज की क्लास में हम संवैधानिक प्रावधान देखेंगे हिंदी भाषा के संबंध में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, अभी पिछले वीडियो में हमने बताया है कि भारत में नौ राज्य हैं जहां हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है तथा एक केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली, जहां हिंदी राजभाषा का दर्जा प्रदान है। अब आगे हम ये देखने जा रहे हैं कि राजभाषा संबंधी भारतीय संविधान में क्या प्रावधान किए गए हैं, क्या उल्लेख किया गया इसके संबंध में। तो दोस्तों, इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। देखिएगा, राजभाषा संबंधी संवैधानिक प्रावधान भारतीय संविधान में क्या किया गया, इसको हम पढ़ने जा रहे हैं। तो देखिएगा दोस्तों, भारतीय संविधान के भाग सत्रह में अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन के मध्य जो है तो संवैधानिक प्रावधान राजभाषा संबंधी किए गए हैं। ठीक है दोस्तों, इसके अतिरिक्त आप देखेंगे भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भारतीय भाषाओं का उल्लेख है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम भाग सत्रह को केवल पढ़ाएंगे। भारतीय संविधान के भाग सत्रह में जो आर्टिकल है, जो राजभाषा संबंधी प्रावधान किए गए हैं, उसको पढ़ेंगे। फिर आठवीं अनुसूची के लिए बाकायदे एक अलग से वीडियो बनाई जाएगी। आठवीं अनुसूची में जो संवैधानिक प्रावधान, जो संशोधन किए गए हैं, संविधान संशोधन, क्योंकि जब मूल संविधान बना था तो उसमें केवल चौदह भाषाओं का उल्लेख था, लेकिन विभिन्न संविधान संशोधनों के तहत जो है तो उनकी संख्या बढ़ा करके वर्तमान में बाईस कर दी गई है। तो उनको एक अलग वीडियो में पढ़ा जाएगा। दोस्तों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं भारतीय संविधान का भाग सत्रह, जिसमें राजभाषा संबंधी प्रावधान किए गए हैं, आर्टिकल तीन सौ तिरालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक। तो देखिएगा, राजभाषा सबसे पहले यहाँ तो राजभाषा बताया गया है, है ना। भारतीय संविधान के भाग सत्रह में राजभाषा के संबंध में कहा गया है कि राजभाषा का अर्थ होता है सरकारी कामकाज की भाषा। ध्यान रखेंगे दोस्तों, सरकारी कामकाज की भाषा को ही राजभाषा कहा जाता है। ठीक है, फिर आगे लिखा है, संविधान के भाग सत्रह में अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन तक राजभाषा संबंधी प्रावधान किए गए हैं। ठीक है, फिर आगे देखिएगा दोस्तों, एक एक करके अभी इनके महत्वपूर्ण जो आर्टिकल दिए गए हैं, आर्टिकल तीन सौ तिरालीस से लेकर जो महत्वपूर्ण आर्टिकल हैं उन सभी अनुच्छेदों को हम पढ़ाएंगे और उन, उन अनुच्छेदों को पढ़ना बहुत अनिवार्य है दोस्तों, क्योंकि इनसे क्वेश्चन आते हैं। तो देखिएगा, आगे हम बताने जा रहे हैं राजभाषा का दर्जा। भारतीय संविधान में हिंदी को राजभाषा का दर्जा कब प्रदान किया गया था? बहुत महत्वपूर्ण बात है दोस्तों, चूंकि हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है कि हिंदी को राजभाषा का दर्जा कब प्रदान किया गया था, या ये भी पूछ, क्वेश्चन पूछा जाता है कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों। तो देखिएगा, लिखा है चौदह सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को गोपाल स्वामी अयंगर के प्रयासों से हिंदी को राजभाषा के रूप में प्रस्तुत किया गया। इसी दिन हिंदी को भारत की राजभाषा घोषित किया गया। दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण बात है, चौदह सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान में जो है तो गोपाल स्वामी अयंगर के प्रयासों से राजभाषा के रूप में हिंदी को प्रस्तुत किया गया और उसी दिन हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया। यही कारण है कि 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। तो ये पहला फैक्ट आपको यहाँ मिल गया है कि भारत में 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। फिर आगे देखिएगा, एक एक करके महत्वपूर्ण अनुच्छेदों को देखने जा रहे हैं दोस्तों कि भारतीय संविधान के भाग सत्रह में किस अनुच्छेद में हिंदी भाषा के संबंध संबंध में क्या कहा गया है। देखिएगा, पहला अनुच्छेद यहाँ देखने जा रहे हैं, अनुच्छेद तीन में। देखिएगा, पहला है अनुच्छेद है, अनुच्छेद तीन में कहा गया है कि भारत संघ की राजभाषा हिंदी, राष्ट्रीय लिपि देवनागरी तथा अंकों का रूप अंतर्राष्ट्रीय होगा। दोस्तों, अनुच्छेद तीन में कहा गया है कि जो भारत संघ है, भारत संघ की राजभाषा हिंदी होगी और इसकी लिपि क्या होगी, देवनागरी। हिंदी भाषा की लिपि क्या होगी, देवनागरी। दोस्तों, मैंने वर्णमाला जब पढ़ाया था, वर्णमाला की वीडियो में आप देखेंगे हमने लिपि भी बताया कि लिपि क्या होती है। लिपि होता है जो ध्वनि होती है, ध्वनियों को जिन लेखन चिन्हों में, जिन प्रतीक चिन्हों में व्यक्त किया जाता है उसे लिपि कहते हैं। प्रत्येक भाषाओं की अपनी लिपि होती है और भाषा को लिखने के लिए लिपि की आवश्यकता होती है। जैसे अंग्रेजी को लिखने के लिए रोमन लिपि की आवश्यकता होती है, पंजाबी को लिखने के लिए गुरमुखी लिपि की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार उर्दू को लिखने के लिए फारसी लिपि की आवश्यकता होती है, संस्कृत और हिंदी को लिखने के लिए देवनागरी लिपि की आवश्यकता होती है। आर्टिकल तीन सौ तिरालीस में कहा गया है भारत संघ की भाषा हिंदी होगी। ध्यान देंगे दोस्तों, आर्टिकल तीन सौ तिरालीस में कहा गया है कि भारत संघ की भाषा हिंदी होगी, लिपि देवनागरी होगी तथा अंकों का रूप अंतर्राष्ट्रीय होगा। अंक जो होते हैं दोस्तों, अंकों का वही मानक अपनाएँगे जो अंतर्राष्ट्रीय लेवल का मानक होगा, जिसको पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्रदान है। जैसे वन टू थ्री, ये अंतर्राष्ट्रीय मानक होता है दोस्तों। ठीक है, क्योंकि देवनागरी लिपि में कैसे लिखा जाता है, वन इस तरह लिखा जाता है, टू इस तरह लिखा जाता है, थ्री इस तरह लिखा जाता है। तो आपने देखा होगा ये देवनागरी लिपि का मानक है। लेकिन ये मानक जो होते हैं क्या होंगे, ये अंतर्राष्ट्रीय मानक कहे जाते हैं, जो रोमन मानक है। ठीक है दोस्तों, आगे देखेंगे, अगली आर्टिकल को देखने जा रहे हैं। देखिएगा आर्टिकल 344 में क्या लिखा हुआ। आर्टिकल 344 में कहा गया है कि राष्ट्रपति को राजभाषा संबंधी सलाह देने के लिए राजभाषा आयोग का गठन किया जाएगा, जिसके अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। दोस्तों याद रखेंगे कि आर्टिकल 344 में कहा गया है कि हिंदी के लिए एक राजभाषा आयोग का गठन किया जाएगा। ठीक है, और जैसे विभिन्न प्रकार के आयोग होते हैं, जैसे आपने सुना होगा मानवाधिकार आयोग, महिला आयोग, अनुसूचित जाति आयोग, अनुसूचित जनजाति आयोग, अल्पसंख्यक आयोग, है ना। तो ये सभी आयोगों की जो अध्यक्ष होते हैं इनकी नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है दोस्तों। ठीक है, जैसे चुनाव आयोग हो गया, सूचना आयोग हो गया, कई बहुत सारे आयोग होते हैं।
तो इसी प्रकार जो राजभाषा आयोग होता है, राजभा, राजभाषा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। आर्टिकल तीन सौ चौवालीस में लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति को भाषा संबंधित सलाह देने के लिए, क्या राष्ट्रपति को भाषा संबंधित सलाह देने के लिए, सलाह देने के लिए एक राजभाषा आयोग का गठन किया जाएगा जिसके अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। दोस्तों इस अनुच्छेद के तहत जो है तो राजभाषा आयोग का गठन किया जाता है। ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जो है तो राजभाषा राजभाषा आयोग का गठन किया जाता है, तो आर्टिकल तीन सौ चौवालीस है। आगे देखेंगे दोस्तों, फिर इसी राजभाषा आयोग के संबंध में यहाँ जानकारी लिखी हुई है कि एक जून 1955 को प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किया गया था, जिसके प्रथम अध्यक्ष बाल गंगाधर खेर थे। कौन थे? बाल गंगाधर खेर थे। दोस्तों देखिएगा, जैसे आर्टिकल 344 में लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति के सलाह के लिए एक राजभाषा आयोग का गठन किया जाएगा जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। तो पहला राजभाषा आयोग भारत में 1 जून 1955 को गठित हुआ था। दोस्तों ध्यान रखेंगे, ये बहुत महत्वपूर्ण डेट है। 1 जून 1955 को प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किया गया था, जिसके अध्यक्ष कौन थे? बाल गंगाधर खेर थे। दोस्तों क्या, जिसके पहले अध्यक्ष कौन थे? बाल गंगाधर खेर। कई बार लिखा रहता है बी जी खेर लिखा रहता है, है ना। क्या लिखा रहता है दोस्तों? खेर लिखा रहता है, बी जी खेर लिखा रहता है। तो इस प्रकार से क्या है, बाल गंगाधर खेर जो थे राजभाषा आयोग के पहले अध्यक्ष थे। आगे देखेंगे, आगे फैक्ट लिखा हुआ है, 18 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संसदीय राजभाषा आयोग का गठन किया गया और जिसके अध्यक्ष गोविंद वल्लभ पंत थे। दोस्तों एक संसदीय भाषा आयोग होता है, राजभाषा आयोग होता है, जिसका गठन 18 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया और इसके अध्यक्ष कौन थे? गोविंद वल्लभ पंत थे। अब आगे देखिएगा, यहाँ पास आगे फैक्ट लिखा हुआ है, चूंकि अभी लंबी वीडियो है दोस्तों, एक एक करके इन सभी फैक्टों को देखेंगे। अगला फैक्ट है अनुच्छेद, देखिएगा पहला अगला अनुच्छेद है 345। इस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य, प्रत्येक जो राज्य है भारत की, है ना, अनुसूची 8 में वर्णित 22 प्रादेशिक भाषाओं में से किसी एक को अपने राज्य की राजभाषा बना सकता है। दोस्तों इसका मतलब ये है, कहा जा रहा है कि आर्टिकल 345 में कि भारत के प्रत्येक राज्य, लगभग जो भारत के 28 राज्य हैं, इनके बारे में कहा जा रहा है कि भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची में जिन 22 भारतीय भाषाओं का उल्लेख किया गया है, उन भारतीय, उन 22 भारतीय भाषाओं में से किसी एक भाषा को अपने राज्य का राजकीय भाषा घोषित कर सकता है। मतलब एक राज्य, कोई भी राज्य उसी उसी भाषा को राजकीय भाषा नियुक्त करेगा या बनाएगा जो आठवीं अनुसूची में वर्णित है। इसके अतिरिक्त किसी भी भाषा को वह राजभाषा का दर्जा प्रदान नहीं कर सकता है। दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है है ना। क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में 22 भारतीय भाषाओं का उल्लेख है। क्योंकि आपको पता है कि आठवीं अनुसूची में 22 भारतीय भाषाओं का उल्लेख है, लेकिन यदि अनुच्छेद पूछा जाए तो कौन सा है? अनुच्छेद 345 है। फिर आगे कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद हम, हमने कलेक्शन किया है, आगे देखेंगे। यहाँ पास कुछ अनुच्छेद दिए गए हैं, देखिएगा। आगे है कि आगे लिखा है, जैसे हमने बताया कि भा-, भारत के सभी राज्य जो हैं तो 22 भारतीय भाषाओं में से किसी एक भाषा को राजभाषा का दर्जा प्रदान कर सकते हैं। लेकिन भारत में हिंदी को दोस्तों, हमने भी आगे पिछली, पिछली वीडियो में हमने आपको, आपको बताया भी है कि भारत में 9 ऐसे राज्य हैं जहां हिंदी बोली जाती है। यहाँ एक नज़र में बताया जा रहा है दोस्तों, देखिएगा जहां हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है वो कौन-कौन से राज्य हैं। लिखा है भारत के 9 राज्य जैसे मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, झारखंड, बिहार, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और हरियाणा की राजभाषा हिंदी है। इनको हिंद प्रदेश भी कहा जाता है। दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है, है ना। इन 9 राज्यों की भाषा क्या है, राजकीय भाषा या राजभाषा क्या है, हिंदी है। तथा इन राज्यों को क्या कहा जाता है, हिंद प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है, हिंद प्रदेश तो कहा जाता है दोस्तों, क्योंकि ये हिंदी भाषी राज्य हैं। और एक केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली, जिसको राजभाषा का दर्जा दिया गया है हिंदी को। देखिए कि यहाँ लिखा है दिल्ली एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी राजभाषा हिंदी है। महाराष्ट्र, देखेंगे दोस्तों यहाँ ध्यान से, महाराष्ट्र, गुजरात तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में हिंदी को द्वितीय राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया। क्या दोस्तों, हिंदी यहाँ द्वितीय राजभाषा के रूप में है। एक राज्य दो से ज़्यादा, एक से ज़्यादा या दो भाषाओं को अपने राज्य का राजकीय भाषा घोषित कर सकता है। जैसे महाराष्ट्र की प्रथम राजभाषा मराठी है, गुजरात की गुजराती है, है ना, और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में अंडमानी है। लेकिन इनकी सेकंड भाषा कौन है, राजभाषा हिंदी है दोस्तों। ठीक है, और आगे देखेंगे, और भी फैक्ट आगे हैं, देखेंगे यहाँ अगला अनुच्छेद देखेंगे। अनुच्छेद 45 तक हो गया था, अगला है अनुच्छेद 346, 345 हो गया, 346 को हम देखने जा रहे हैं। राज्य तथा संघ के मध्य तथा राज्य एवं राज्य के मध्य संचार मतलब कम्युनिकेशन की दोस्तों, मतलब संवाद की, है ना, भाषा वही होगी जो केंद्र की राजभाषा होगी, लेकिन विशेष परिस्थितियों में अंग्रेजी का प्रयोग किया जाएगा। दोस्तों अनुच्छेद 346 में ये कहा जा रहा है कि संघ के मध्य, क्या कह रहा है, राज्य तथा संघ, फिर कह रहा है संघ तथा कह रहा है कि राज्य तथा संघ और राज्य एवं राज्य के मध्य कोई यदि बात है या संचार का माध्यम है, मतलब कम्युनिकेशन का जो माध्यम होगा वो वही होगा जो केंद्र सरकार की राजभाषा होगी। अपने भारत की राजभाषा क्या है? हिंदी है। अतः संघ एवं राज्यों के मध्य या राज्य एवं राज्यों के मध्य जो संचार की भाषा है या कम्युनिकेशन वार्तालाप की जो भाषा है वो क्या है? हिंदी है। आगे कहा जा रहा है दोस्तों कि विशेष परिस्थितियों में अंग्रेजी का प्रयोग किया जा सकता है, ये विशेष प्रावधान है इसके लिए, ठीक है। फिर आगे देखेंगे अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस को देखेंगे, किसी क्षेत्र के द्वारा बोली जाने वाली भाषा को राष्ट्रपति अनुसूची आठ में स्थान दे सकता है, अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में लिखा गया है। मतलब आठवीं अनुसूची में किसी भी भाषा को स्थान देने का कार्य यदि कोई कर सकता है तो वो कौन कर सकता है? राष्ट्रपति ही आठवीं अनुसूची में उसको जोड़ सकता है। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण आर्टिकल दोस्तों याद रखेंगे। फिर आगे देखेंगे अनुच्छेद 348 देखेंगे दोस्तों। अनुच्छेद 348 में लिखा हुआ है कि उच्च न्यायालय तथा उच्चतम न्यायालय एवं संसद एवं विधेयक के प्रयोग में अंग्रेजी लाई जाती है, ये 348 में लिखा हुआ है। फिर अनुच्छेद तीन सौ उनसठ में लिखा हुआ है, देखेंगे भाषा के लिए विशेष अधिनियम लिखा गया है कि विशेष अधिनियम वगैरह का प्रावधान किया जाएगा। फिर अनुच्छेद ये, ये हालाँकि अनुच्छेद ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों, हम लास्ट में आपको बताएँगे किन किन अनुच्छेदों को आपको पढ़ना है और उन अनुच्छेद अनुच्छेदों को आप पढ़ लेंगे तो इस प्रकार से जो है तो उन्हीं से क्वेश्चन बनने ही वाले हैं। आगे देखेंगे अनुच्छेद 350 में महत्वपूर्ण है, लिखा है अभ्यावेदन की भाषा हिंदी होगी लेकिन विशेष परिस्थितियों में अंग्रेजी का प्रयोग किया जा सकता है। अभ्यावेदन का असर ये है कि जो आवेदन वगैरह होता है, सरकारी कामकाज होता है, या कह सकते हैं जैसे न्यायालय वगैरह में जो है तो क्या होगी, भाषा हिंदी ही होगी। लेकिन पंद्रह वर्षों के लिए न्यायालय के लिए बताया गया था कि पंद्रह वर्षों तक अंग्रेजी का यूज होगा, लेकिन आज भी हमारे भारतीय न्यायालयों में जो है तो अलग बात है कि अंग्रेजी का प्रयोग होता है। लेकिन देखेंगे कहा जा रहा है कि विशेष स्थिति में अंग्रेजी का प्रयोग किया जाएगा। फिर आगे लिखा है अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 350 का लिखा है, महत्वपूर्ण है। इसमें लिखा प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा की शिक्षा अनिवार्य है। दोस्तों प्राथमिक स्तर पर बच्चों को मातृभाषा में ही शिक्षा प्रदान की जाएगी, जो उस उस क्षेत्र की भाषा होगी या जो राजभाषा होगी उसी क्षेत्र की, है ना, उस राज्य की मातृभाषा पर ही जो है तो शिक्षा प्रदान की जाएगी। तो यह अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, है ना। अनुच्छेद 350 का में लिखा है कि प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा अनिवार्य करना है, इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, महत्वपूर्ण है। फिर आगे लिखा है 350 खा लिखा है किसी अल्पभाषी के लिए राष्ट्रपति कुछ अधिकार या उनके लिए विशेष अधिकारी की नियुक्ति कर सकता है। जैसे दोस्तों क्या होता है कि कुछ अल्पसंख्यक जो वर्ग है उनके, उनकी जो भाषा है, उनकी भाषा और संस्कृत को बचाने का कार्य जो है तो राष्ट्रपति के द्वारा यहाँ कहा जा रहा है कि विशेष अधिकारी और या विशेष प्रभाग या विभाग का गठन किया जाएगा, है ना। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है कि, कि अल्पभाषी जो अल्पसंख्यक वर्ग है उनके हितों की अभी या उनकी संस्कृत या भाषा की संरक्षण हेतु जो है तो विशेष अधिकारियों की नियुक्ति की जाएगी। आगे लिखा हुआ है अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन जो कि महत्वपूर्ण है, केंद्र सरकार तथा राज्य सरकार का यह दायित्व होगा कि हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए आवश्यक कदम उठाए। दोस्तों ये अनुच्छेद बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों इसी अनुच्छेद के तहत जो है तो विश्व हिंदी सम्मेलन वगैरह का आयोजन किया जाता है, कवि सम्मेलन किए जाते हैं, गोष्ठियों का आयोजन किया जाता है, ठीक है, विभिन्न प्रकार से हिंदी से संबंधित सेमिनार किए जाते हैं जिससे हिंदी भाषा का विकास हो सके। लिखा हुआ है, देखेंगे कि केंद्र सरकार का तथा राज्य सरकार का यह दायित्व होगा कि हिंदी के प्रचार और प्रसार के लिए आवश्यक कदम उठाए। यही कारण है कि विश्व स्तर पर विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया जाता है दोस्तों। और भारत में भी जहां ऐसे राज्य हैं जहां हिंदी का प्रयोग नहीं किया जाता, जैसे दक्षिण भारतीय राज्य है, वहाँ हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए दक्षिण, दक्षिण दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय बनाया गया है चेन्नई को दोस्तों। क्या चेन्नई में दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय का गठन किया गया है, मतलब दक्षिण भारत में हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए चेन्नई को जो है तो मुख्यालय बनाया गया है। तो इस प्रकार से दोस्तों हमने विभिन्न आर्टिकलों को देखा है, भाषा से संबंधित, राजभाषा से संबंधित भाग सत्रह को आज हमने देखा है कि भारतीय संविधान के भाग सत्रह में अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन के बाद किस आर्टिकल में क्या कहा गया है। लेकिन आपको बहुत महत्वपूर्ण हम आर्टिकल बताए दे रहे हैं कि किन आर्टिकलों को आपको ध्यान रखना है। दोस्तों आर्टिकल तीन सौ तिरालीस बहुत ही महत्वपूर्ण है, है ना। आर्टिकल तीन सौ तिरालीस में जो लिखा हुआ है आपको पढ़ना है कि भारत संघ की राजभाषा हिंदी लिपि देवनागरी तथा अंकों का रूप अंतर्राष्ट्रीय होगा। यहाँ आपको बता दें कि यहाँ चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया था। ये भी बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है। राजभाषा आयोग का गठन कब किया गया था आपको ये भी याद रखना है दोस्तों। फिर आर्टिकल तीन सौ तिरालीस के बाद तीन सौ चौवालीस आर्टिकल भी बहुत महत्वपूर्ण है, देखेंगे ये तिरालीस ऊपर है और ये चौवालीस है, जहां राजभाषा आयोग के गठन की बात कही गई कही की गई है। राजभाषा आयोग का गठन किस आर्टिकल के तहत किया जाता है ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। फिर आर्टिकल देखेंगे, आर्टिकल 345 भी बहुत महत्वपूर्ण है। आठवीं अनुसूची में वर्णित 22 भारतीय भाषाओं का उल्लेख जिसमें मिलता है, है ना। प्रत्येक राज्य उन्हीं भाषाओं में से किसी एक भाषा को राजभाषा नियुक्त कर सकता है। फिर आगे देखेंगे इसके पश्चात जो है तो यहाँ भारत के नौ हिंदी भाषी राज्य कौन है, एक नज़र में यहाँ भी बताया जा चुका है। हालांकि पिछले वीडियो में हमने बताया विस्तार से कि कौन कौन से राज्य हैं जहाँ हिंदी बोली जाती है, हिंदी के कौन कौन सी उपबोलियाँ हैं उनको मैंने बताया है। तो इनके इन राज्यों में कौन कौन सी बोलियाँ हैं जो हिंदी की सहायक बोलियाँ हैं उनको भी मैंने बताया है। ठीक है दोस्तों, फिर लास्ट में देखेंगे जो महत्वपूर्ण है आर्टिकल है कौन सी, आर्टिकल 350। आर्टिकल 350 में 350 का महत्वपूर्ण है, 350 का भी महत्वपूर्ण है, और सबसे ज़्यादा इनमें कहा जाए तो महत्वपूर्ण क्या है, तीन सौ इक्यावन। चूँकि हिंदी के प्रचार और प्रसार के लिए उपबंध किए गए हैं कि किसी हिंदी का जो है तो प्रचार और प्रसार हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली क्लास में एक नए वीडियो के साथ। देखेंगे अगली क्लास में हम आप भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची को बताएंगे, आठवीं अनुसूची में कौन-कौन सी भाषाएं हैं इनको बताएंगे, और कौन-कौन से संविधान संशोधन हुए हैं। तो ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, मिलेंगे अगली क्लास में। Good day.